नमस्कार, Delhi News 360.com की और से पेस है, नौर्थिष्टी पाँच बड़ी खबरे पर्थानमत्री जंधन योजना के ताथ पुरवत्तर राज्यों में सबसे अधिक असम में खाते खोले गए हैं पुरवत्तर के अन्य राज्यों असम के इन आकड़ों के सामने कहीं भी नहीं ठारते हैं असम के सहरी और ग्रामिन छेत्रों में 1,25,20,340 जंधन खाते खोले हैं जबकि पुरे देश में जंधन योजना के ताथ कुल 30 करोर खाते खोले हैं जिसमें 18 करोर खाते ग्रामिन छेत्रों में खुले हैं मिखाले में अगले साल चुनाओक होने वाले हैं ऐसे में भाजपा में शामिल हुए नेता काजी ने मौके की नजागत देखते हुए पार्टी से निकल कर NPP का दामन थाम लिया है पुर्विधायक फाउंडर काजी ने भाई साउंडर काजी अब नेशनल पिपल्स पार्टी में शामिल हो गया हैं 20 दिसमबर को उन्होंने अपचारिक रूप से NPP का दामन थाम लिया उन्होंने कहा कि NPP के टिकट से जीतने के बाद हुआ अस्थानी लोगों के हित में खरे रहेंगे रक्षा मंतराले ने LAC और LOC पर देश की रक्षा करते हुए शहीद होने वाले जवानों के परिवारों के लिए समान पेंसन व्यवस्ता लागू कर दी है मंतराले ने चीन के खिलाफ LAC पर देश की सिमाओ की रक्षा करते हुए सेना के ऑपरेशन में दुर्वटना ग्रस्त होने या फिर मारे जाने वाले सैनिकों के लिए भी समान पेंसन व्यवस्ता को मंजूरी दे दी है लक्षा मतरी निर्मला सिदर्रमन ने LAC पर देनात सैनिकों को भी पेंसन सुधाइक में होने वाले भेद भाव को खत्म करने के लिए आदेश जारी कर दिया है कछार जिला योग डाक्टर लक्षमा ने सुचित कर दिया है कि जिले में एन आर्सी के धाई लाक आवेदन की जाच दोबारा की जा चुकी है साथ ही उन्होंने वहाँ के लोगों से आग्रक याकी एन आर्सी को लेकर बेवज़ा परसान नहूँ लक्षमा में सब को बताया कि मुसवदा लिष्ट के प्रकासित होने के बाद भी आवेदक फिर से आवेदन और सिकायत कर सकते हैं नदी का पानी काला पढ़ने के बाद अब असम की ब्रंपुत्र नदी का पानी दूशित होने की चिंता की इस्तिती पैदा हो गई है असम के बरिस्ट नेता रिपुन बोड़ा नदी के पानी का काला रंग अरनाचल प्रदेश की स्यावन होने की वज़ा चीन को बताया यह पहले ही साबित हो चुका है कि ब्रंपुत्र नदी में बरती गंदगीम से अब इसका पानी पीने योग नहीं रहा इसे देखते हुए असम के नेता रिपुन बोड़ा ने बीते तिनों राजसभा में यह मामला उठाया था उनके मतावित नदी के पानी का दूशित होना कई लोगों के जीवन के लिए खत्रा सावित हो सकता है जो इस पर निर्वर हैं धन्यवाद